अब्बास जी बताएँ कि कोविड 19 का संकट आया है, इससे Chitrakala और चित्रकारों पर कुछ फ़र्क पड़ा?
काफ़ी फ़र्क पड़ा है, हर तरीके से फ़र्क पड़ा है। ना तो हम कुछ कर पाए हैं और ना हमें किसी ने करने दिया, क्योंकि जब हम कुछ देख ही नहीं रहे हैं, लॉकडाउन हो चुका है, तो उस लॉकडाउन में हम, हमारी जो इच्छा होती है और जो हम एक फ्री जो चारों तरफ घूमते हुए देखते हुए रोज़ का उठना, रोज़ का भागना और जो एक रूटीन होता है वो रूटीन टूट चुका था, तो उस बीच हम नहीं कर सकते थे। लेकिन कुछ कभी कुछ चैलेंज भी आए, जैसे किसी एक वर्कशॉप हो रहा है ऑनलाइन, ऑनलाइन बहुत चला है इन दिनों में, ऑनलाइन खूब चला है, तो ऑनलाइन वर्कशॉप, तो वहाँ एक चैलेंज आ जाता है कि आपको ऑनलाइन में इतने दिन का है ये और आपको एक पेंटिंग्स बना के देनी है। तो उस वक्त क्या है कि हमारे दिमाग में यही घूमता है कि सब्जेक्ट, तो वो यही कोविड नाइन्टीन का सब्जेक्ट, तो वहाँ से हमने हमारे हिसाब से पेंट भी किया, तो उसमें हमने आनंद लिया है। लेकिन कुल मिला के आज की जो स्थिति है उसमें हम कुछ नहीं कर पाए हैं।
अब्बास जी, Chitrakala कितना यथार्थ है और कितनी कल्पना?
तो देखिए, ये तो देखने का नज़रिया है कि हम जो देख रहे हैं वो तो यथार्थ है, और उसको जो हम अनुभव करके और जो अभिव्यक्त करते हैं उनमें थोड़ी कल्पना भी आ जाती है और काफ़ी कुछ अपनी अंदर की जो चीज़ें निकलती है और साथ में जो देखी हुई चीज़ें होती है, जब उनका आपस में जब मिला मिलाप होता है तो एक नया क्रिएशन तो निकल के आएगा ही।
ऐसा भी माना जाता है कि जो समकालीन कला होती है या कला होती है, वहाँ कहीं ना कहीं कलाकार संकेत छोड़ता है, अपने समय के पद चिन्ह भी छोड़ता है। तो ये कोविड 19 के पद चिन्ह भी आपकी Chitrakala में नज़र आ रहे हैं या आएँगे?
अब देखिए, ये तो अब आएँगे, अभी तक तो हम काफ़ी कुछ झेल रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं, और जो स्थितियाँ आज की तारीख में आई है आर्टिस्टों के साथ में, और उनका पूरा बैकग्राउंड ही थोड़ा सा चेंज हो गया है हर तरीके से, तो फ़र्क तो पड़ेगा।
Hemant Dvivedi जी, आपसे जानना चाहूँगा कि आपने कोविड 19 के संकट में क्या सृजन जारी रखा या उस पर कोई कॉमा लगा या पूर्ण विराम आया?
देखिए, कोविड नाइन्टीन मैं समझता हूँ अपने अपने देश काल में कोई मध्य मार्च के बीच में एक हवा बन के जनमानस में पसरना शुरू किया था। और बहुत ही साफ याद आता है कि उन दिनों में हमने अपनी सारी चित्र सामग्रियों को, क्योंकि स्टूडियो में हुआ नहीं करते थे, तो घर में जैसे तैसे जो जो मिल पाया सामग्री जुटा कर एक बार ज़रूर कोशिश की कि यार हमें खाली समय मिल रहा है, घर बैठ के कुछ किया जा सकता है। और बेशक मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया के थ्रू और वैसे भी पूरी दुनिया के कलाकारों ने सहसा काम शुरू कर दिया। अपना जो काम करते थे वो इसलिए शुरू कर दिया कि वो घर में हैं, उन्हें एक तरह की अमुक वैकेंसी मिली हुई है। लेकिन बहुत ही जल्दी, करीब डेढ़ दो महीने के अंतराल में धीरे धीरे हालात कुछ इस तरह के होने लगे। आप देखिए ना, बच्चों में, अभिभावकों में, पेरेंट्स में कि वो लूडो खेलना है, कैरम खेलना शुरू कर दिया, वो अपने परंपरागत खेल चंगा बित्ती शुरू कर दी, महीने, सवा महीने, डेढ़ महीने तक चलता रहा। कलाकारों में भी यही हुआ, ताबड़तोड़ लोग काम करने लगे। लेकिन धीरे धीरे वा, वापस एक ऐसा ऐसा ठहराव सा मैंने महसूस किया है कि लोगों को लगने लगा कि नहीं, अगर वैकेंसी मिल रही है और खाली समय मिल रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि सृजन किया जाए, बल्कि सच मानिए, मेरा व्यक्तिशः मत तो यह है कि इस विडंबनापूर्वक समय में सृजन का समय ये हो नहीं सकता। विचार का समय, विमर्श का समय है। हम, क्योंकि हमें खूब खाली समय मिल रहा है, हम खूब सृजन करें, नहीं, आधार ही नहीं है, निराधार है। सारी हमारी संवेदनाएँ, हमारे सौंदर्य के जो आगा पीछा जो जो बातें हैं, जो तथ्य हैं, तत्व हैं, वही लरज गए हैं सारे। तो ऐसे विडंबनापूर्वक समय में दिल खोल के, मन खोल के, अपनी अभिव्यंजना पूर्वक कोई कलाकार काम कर पाए और खुश हो ले, मैं नहीं समझता कि ये ऐसा हर बार संभव हो पाता है।
हेमंत जी, दिल ढूंढता है फिर वही फुर्सत के रात दिन, और जब फुर्सत के रात दिन इतने सारे मिल गए तो वो पसंद नहीं आए।
हाँ, मैंने तो सोशल मीडिया पे लिखा भी था कि अब दिल कभी नहीं ढूंढेगा फुर्सत के रात दिन, इतना ज़्यादा हो गया, उस पेरिफेरी में आप इतने हो जाते हैं, लोगों से मिलना जुलना बंद। आप देखिए ना क्या हालत हो गई कि मैं आपसे हाथ नहीं मिला सकता, मैं आपको हग नहीं कर सकता, मैं आपसे दो गज की दूरी बना के रख रहा हूँ। तो ये कहीं ना कहीं ये ये दूरी तो बनी है, कोविड ने दूरी तो की है, कोविड ने इतनी अच्छी तरीके से दूरी की है कि उसका हमें हमें उसका कोई तोड़ भी नज़र नहीं आता है। और बाकी ये ज़रूर है कि अब खाली समय बहुत मिल गया, और यूँ देखें तो ये खाली समय भी क्या काम का कि मैं शिमला नहीं जा पाऊँ, मैं बाहर नहीं जा पाऊँ, मैं आराम से बहुत कॉन्फिडेंस के साथ बाज़ार में जाके कुछ खरीद के नहीं ला पाऊँ, कुछ खा ना पाऊँ, ऐसी वैकेंसी क्या काम की साहब।
हमारे साथ शरीक हैं मशहूर चित्रकार उदयपुर के Abbas Batliwala और साथ हैं Hemant Dvivedi जी। अब्बास जी, बताएँ कि ऐसा एक कथन है, ऐसा एक मिथ है कि कलाकार को आइसोलेशन, सृजन के लिए उसको एकांत, अकेलापन चाहिए, एकांत के गर्भ से ही कला जन्म लेती, ऐसी भी कई कहावतें हैं। तो बताइए कि ये जो कोविड नाइन्टीन का बहुत सारा एकांत था, ये कहीं कला के सर्जन में सहायक नहीं हो सकता था?
नहीं, ऐसा डरावना एकांत तो हमें नहीं चाहिए जहाँ बिल्कुल इंसान अपने एक प्रॉपर इस एरिया में ही दबके रह जाए। और उसके अलावा क्या है कि आप अगर जब तक देखोगे नहीं, ढूंढोगे नहीं, तब तक आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो हर रोज़ पेंटिंग के अंदर कुछ नहीं कुछ नई बातें आती रहती है। तो एक जहाँ बंधा हुआ माहौल होता है वहाँ से बाहर निकलना तभी सर्जन हो पाता है। ये मेरा मतलब मेरी भावना ये ये है। और उसके आगे तो मैं कुछ नहीं कह पाऊँगा। अलग अलग आर्टिस्टों की अलग अलग राय है। हमारे हेमंत भाई की क्या राय है ये जानते हैं।
हेमंत जी, आपकी क्या राय है?
मुझे लगता है कि आर्टिस्ट तो आइसोलेशन में ही रहता है, चाहे वो कितनी ही भीड़ में हो, वो हमेशा आइसोलेशन में रहता है। वो एक ऐसी खोज में रहता है और जब वो उस खोज में रहता है तो फिर उसके आसपास से वो इतना संबद्ध हो नहीं पाता है, मानसिक रूप से मैं बात कर रहा हूँ। तो ये जो भौतिक रूप से हमें आइसोलेशन वाली जो दरकार हुई है, ये कोई बहुत, मैं कह रहा हूँ इतनी महत्वपूर्ण थी नहीं, क्योंकि आइसोलेशन ये भौतिक था और, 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 और वो कोई ज़रूरी नहीं है किसी कलाकार के लिए। मैं बारंबार कह रहा हूँ कि कलाकार तो वो है जो खुद क्वारंटाइन हमेशा रहता है। हम लोगों के लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ा एक तरह से देखा जाए तो। बहुत बार ऐसा होता है कि हम जब किसी सृजन में लीन होते हैं या आनंद आ रहा होता है कोई पेंट करते हुए, तो बेशक समय का ख्याल नहीं रहता है, भूख प्यास सब खत्म हो जाती है, न किसी यारी दोस्ती का या कोई सगे संबंधी या कोई मिलने जुलने वाले हों, बल्कि लगता है कि एस्केप करने की इच्छा होती है, यार कोई आ नहीं जाए, यार इन दिनों में कोई आ नहीं जाए, कोई मेहमान नहीं आ जाए। बहुत सीधी मैं आपसे बात बता रहा हूँ, और ये मज़ा है, ये उसकी सरसता है। तो ये, ये आइसोलेशन ठीक है था, इसमें कोई शक नहीं था, एक तरह से तो था, दुनियादारी का आइसोलेशन तो था, लेकिन
या यूँ माने कि हम अगर खुद आइसोलेट होते हैं तो तो अच्छा है, और दुनिया कर दे या बाहर वाले कर दे तो अच्छा नहीं है।
बेशक बेशक उसमें एक तो आपकी, आपकी, आपका स्वातंत्र्य बीच में आ जाता है, निश्चित रूप से, बिल्कुल वाजिब बात है,
जी, आप क्या कहेंगे अब्बास जी?
बिल्कुल यही बात है। वो भौतिक और मानसिक ये दोनों बातें हमारे हेमंत भाई ने बताई है तो बिल्कुल सटीक है। तो भौतिक वाला जो माहौल है, अगर उनमें अगर मानसिकता अच्छी हो तो सर्जन और अच्छा होता है। और उलझाव हो, डर हो, और खौफ तो काफ़ी फैल चुका है।
बिल्कुल।
और इस बीच में क्या होता है कि चलो ठीक है, हम जैसे मेरे पास शब्द नहीं है, मान लीजिए मेरे पास शब्द नहीं है, मैं कुछ बोल नहीं पा रहा हूँ, और जैसे हमारे हेमंत भाई है, उनके पास में पूरी शब्द की पूरी माला है, वो अच्छी तरह से बोल पा रहे हैं। तो ये भड़ास निकालने के लिए आपके पास में क्या है, कोई किस तरह से अपनी भड़ास निकालेगा? तो हमारे तो जैसे हम चित्रकार हैं, हमें भड़ास निकालने का तो हमें बहुत अच्छा साधन मिला था। लेकिन कुछ ऐसे जैसे मैं चित्रकार के साथ में एक बिजनेसमैन भी हूँ, वो बिजनेसमैन यानी कि नाम का, लेकिन हूँ, जुड़ा हुआ हूँ। लेकिन उनमें भी देखिए आपके जहाँ वो रूटीन टूट जाता है कि आप रेगुलर ये पीरियड आपका शॉप का था और ये पीरियड आपका पेंट करने का था, तो पेंट करना तो मेरा क्या है कि जैसे मैं उसको ला के और उसकी अनुकृति कर रहा हूँ, यानी कि उसको उतार रहा हूँ। लेकिन जो मेरा दूसरा जो पीरियड था, जहाँ मैं शॉप पे जाता था, जो देखता हूँ, जो अनुभव करता हूँ, उसका जो निचोड़ दिमाग में घूमता है और उस वक्त जो आइडियाज़ वगैरह और जो दिमाग में आते हैं, और फिर ये दिमाग में रहता है कि कब इसको मैं मूर्त रूप दे दूँ अपनी कैनवास के ऊपर या कोई भी तरीके से, तो वहाँ बड़ा अच्छा लगता है। तो कुछ कुल मिला के ये कह सकते हैं कि इस बीच में हमें वो वाला माहौल नहीं मिला जो हमें मिलना चाहिए। अब घर के अंदर है, जैसे झाड़ू लगा रहे हैं, पोछे लगा रहे हैं, कोई बड़मुड़ा लेके घूम रहा है, कोई क्या कर रहा है, तो वो इन्वायरमेंट जो था, तो ठीक है, मैंने एक पेंटिंग ज़रूर बनाई। अपने आप को मैंने बरमूडे में और कुत्ते की शेप में और कोरोना वायरस की तरफ भौंकते हुए, तो ये आनंद मैंने ज़रूर लिया।
हेमंत जी बताएँ कि क्या रंग और रंगों के ज़रिए भी ये भय कहीं ना कहीं प्रकट हुआ है या कहीं चित्रों में काला रंग ज़्यादा तो नहीं आ गया?
चित्रों में तो नहीं आया है, और चित्रों में अगर काला रंग आ भी जाए तो कलाकार की ज़रूरत या दर्शक की ज़रूरत के मुताबिक वो जोड़ तोड़ ही देता है। पर हाँ, हमारे मानस पटल पर एक स्याह वातावरण तो बना है, एक ऐसा कंफ्यूजन है, ऐसा हम ब्लर हो गए हैं, बल्कि रंगहीन हुए हैं। मैं यहाँ किसी पॉजिटिविटी को लेके या उसको लेके आशान्वित नहीं हूँ, ऐसी बात नहीं है। दिन बदलेंगे, अच्छे दिन भी आएंगे, कोरोना भी धीरे धीरे मर्ज हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। लेकिन आज आज के हालात में हाँ, एक स्याह रंग तो आपके और हमारे बीच में आया ही है, आया है।
हेमंत जी, कितने चित्रों में कहीं ना कहीं अपरोक्ष रूप से जिन्हें आपने बनाया है उसमें कोविड नाइन्टीन प्रकट हुआ है?
देखिए, ये बहुत ही ये ये जो आप आपने जो ये बात कही है, मुझे लगता है कि चित्र के अंदर कोविड आना या न आने से कुछ भी एक्सप्रेस होने वाला नहीं है। कई बार हम देखते हैं कि मीडियोकर आर्टिस्ट क्या करता है कि अपने चित्र के विषय के पात्रों को, खासकर मानव आकृतियों के मुंह पर मास्क लगा दिया, या कोई ऐसा ये वायरस जैसा कोई जंतु या तंतु बना दिया। मैं नहीं समझता कि इससे ये समस्या परिलक्षित हो रही है। कोविड की जो समस्या है और उस उसके जो दोष हैं, जो सोसाइटी पर जो अपना बुरा प्रभाव बताते हैं, वो कहीं ना कहीं ये इनके इन प्रकार अगर कलाकार अभिव्यंजित कर पाए तो हम समझते हैं कि ये विडंबना उसने दर्शाई है। वरना इस तरह के मास्क बना देने से और वायरस बता देने से मैं नहीं समझता कि ये समस्या इस तरह से कोई मुखरित हो पाएगी या इसका कोई समाधान निकल पाएगा ये।
अब्बास जी, ये जो कोविड नाइन्टीन का संकट है, इसमें हमने दूसरी बातें तो की, चित्रों पर इसका कितना प्रभाव पड़ेगा, चित्रकार के मानस पटल पर कितना प्रभाव पड़ेगा या समाज पर कितना प्रभाव पड़ेगा, लेकिन इसका एक दूसरा पक्ष और है, वो है अर्थशास्त्र। चित्रकार को भी पेट भरना पड़ता है और इस पूरे प्रोसेस में जब चित्र देखने ही कोई व्यक्ति नहीं आ पा रहा है तो चित्र बिकेगा कैसे? तो क्या इस पूरे संकट ने चित्रकार और चित्रकला की अर्थव्यवस्था की भी कमर तोड़ी है?
जी बिल्कुल, बहुत फ़र्क पड़ा है। और ठीक है, हम तो छोटे शहर में रहते हैं और एक ऐसा सामंजस्य एक बन जाता है कि उनमें हम कुछ भी एडजस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन जो बड़े शहर हैं, जहाँ पे कुछ एक पास में कौन रहता है ये भी मालूम नहीं है, तो उन लोगों का जीना इस माहौल में बड़ा दिक्कत का हो गया है। और आर्टिस्ट लोगों के लिए तो मैं मेरे पास शब्द नहीं है कि वो किस तरह से अपना ये टाइम निकाल रहे हैं। तकलीफ़ में तो है।
हेमंत जी, आप बताएँ।
देखिए, सारे कला उद्यम में और इस ताने बाने में सबसे बड़ी दिक्कत ये हुई है कि जो प्रोफेशनल आर्टिस्ट है उसको इतनी दिक्कत नहीं हुई है। वो आज नहीं तो कल, इस वर्ष नहीं तो अगले वर्ष अपना प्रदर्शन भी कर लेगा, सक्षम भी है। उसके पास मुझे लगता है कुछ अपने कृतियों की, कामों की संख्या भी घट बढ़ जाएगी, एक बार वो अपना दाना पानी भी चला लेगा। लेकिन जो जो कमर्शियल आर्टिस्ट हैं, जो जो व्यावसायिक दृष्टि से काम करते हैं, खास करके मैं देखता हूँ कि अपने जैसे शहरों में जो परंपरागत चित्रकार हैं, जो बामुश्किल मुझे लगता है, क्योंकि अभी आज की तारीख में परंपरावादी चित्रकार भी बामुश्किल वैसे भी अपना ब्रेड बटर कर पाते हैं। ऐसे में जबकि लोगों का आना जाना बंद हो गया, सारी व्यवस्थाएं बंद हो गई, दुकानदारियां बंद हो गई, तो बेशक यह बहुत चिंता की बात हुई। पर इस इससे भी ज़्यादा गंभीर मुझे लगा है प्रदर्शनकारी कलाकारों के लिए। बहुत मुश्किल का समय आ गया साहब। परफॉर्मिंग आर्टिस्ट के लिए तो आप ये समझ के चलें कि वो बेचारा क्या करेगा। और बल्कि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जो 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 अंदर बैठ के लोक कलाओं की चिंता कर रहा है, मैं देख रहा हूँ मीडिया पर, जो अंदर एसी कमरों में बैठकर लोक कलाओं की चिंता कर रहा है, वो उन लोक कलाकारों के घर से उनके प्रदर्शन करवा के वीडियो शूट करके जनता जनार्दन को का को दिग्दर्शन करवा रहा है। इससे इससे कुछ नहीं हो रहा है, उससे पेट नहीं भर रहा है। शायद मैंने सुना है कि सरकारी ऐसी कोई परियोजना या ऐसा कोई दो एक महीने पहले अंजाम देने वाले हैं जिससे खास करके परफॉर्मिंग कलाकारों को कोई फ़ायदा हो पाएगा। अगर वाकई ऐसी कोई बात है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हाँ, फ़र्क तो पड़ा है, बहुत बड़ा फ़र्क।
अब्बास जी, ये बताएँ कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये संकट, हालाँकि अब थोड़ा सा ऐसी आशाएँ लग रही है जैसे वापस लोग रूटीन में आ गए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं एक भय ये भी होता है कि ये संकट हमें कहीं बैक टू बेसिक तो नहीं ले आया, जहाँ पर हमें सिर्फ और सिर्फ रोटी, कपड़ा, मकान और जीवन, इन चार चीज़ों की भी ज़रूरत है। ऐसे में चित्रों का हम क्या करेंगे?
ये तो समय बताएगा सर कि आगे क्या होने वाला है। लेकिन हाँ, अभी ऐसा लगता है कि धीरे धीरे दुनिया फिर अपनी उसी जगह पे आने लग गई है। हाँ, कुछ केसेस बढ़ते जा रहे हैं, तो वैसे भी पहले भी थे और आज भी है, लेकिन ये पूरा मसला दुनिया का है, खाली हिंदुस्तान का नहीं है। तो आप देखिए आगे क्या होता है। इसमें मेरे पास तो कोई भी ऐसे शब्द नहीं है कि मैं इसके बारे में आपको विस्तार से बता सकूँ, बस देखते जाओ क्या होता है।
Hemant जी Hemant जी आप क्या कहें?
लेकिन Hemant जी बता सकते हैं डिटेल्स, इनके पास में बड़ा।
जी।
देखिए, मैं मैं मेरा अपना जो निज एक विचार भी रहा है और बहुत आनंददायी विचार, मुझे बड़ा आत्मश्लाघा तो नहीं कहूँगा पर मैं बहुत संतोष में रहता हूँ जब मैं विचार करता हूँ। मेरे गुरु ने भी मुझे सिखाया और वो है मिनिमलिज्म। मैं अपनी कृतियों में भी मिनिमलिज्म को लेकर चिंतित रहता हूँ और इस दौर से मुझे लगने लगा है कि ये जो ये जो पाँच सात महीने निकले हैं और बेशक पाँच सात महीने और भी निकलेंगे और आगे क्या होगा ये भी अभी किसी को भी पता नहीं है, न किसी वैज्ञानिक को पता है, न किसी देश के राष्ट्र के प्रधानमंत्री को पता है, किसी को कुछ भी नहीं पता है आने वाले समय में क्या होगा। लेकिन हाँ, ये समय परोक्ष रूप से नहीं, प्रत्यक्ष बहुत सीधे एक पाठ पढ़ा रहा है और मुझे लगता है हमें बहुत बहुत ईमानदारी से उस पाठ को अनुभव करना चाहिए, समझना चाहिए, उसे सीखना चाहिए और उसे फॉलो करना चाहिए और वो बड़ा फ़ायदेमंद है और वो है मिनिमलिज्म। न्यूनतम चीज़ों की ज़रूरत अगर आपके जीवन में है तो मुझे लगता है इससे कोई कोई बहुत बड़ा कोई नुकसान नहीं हो जाएगा, बल्कि हमारे जीवन को एक आधारभूत एक एक, एक और आनंदमयी एक कोई कोई एक नई बात, कोई एक नई हमारा तंत्रिका तंत्र एक अलग से ज़रूर बनेगा अगर हम ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ों को आ, काम में नहीं लें, उनसे दूर रहें और अपने आनंद से उन सादगी भरी उन छोटी मोटी और कम चीज़ों से अपने जीवन को गुजार पाएँ। मुझे लगता है इस दौर ने सिखाया तो।
न्यूनतम चीज़ों में चित्र शामिल होंगे या नहीं?
न्यूनतम चीज, ये दो बात होगी। एक जीवन जीने की बात है, एक आम जीवन जीने की बात के तहत मैं समझता हूँ कि चित्र को इस तरह से हमें बीच में ला के खड़ा नहीं करना चाहिए। एक आम आदमी के जीवन जीने में चित्र कहीं काम नहीं आता है। चित्र वैसे भी एक एरिस्टोक्रेटिक सब्जेक्ट है, एक बहुत ही यानी क्या कह सकते हैं हम इसको आ, सभी का विषय नहीं है। ये एरिस्टोक्रेटिक सब्जेक्ट है, जैसे शौक की बात है। तो मैं समझता हूँ कि जो आदमी दो वक्त अपना बेचारा पेट भरने की चिंता कर रहा है, वो किसी आधुनिक या समकालीन कला की किसी पेंटिंग को लेके तो विचार नहीं करेगा। बेशक इसका अपना एक वर्ग है, इसकी अपनी एक श्रेणी है, इसके रसिक हैं, और अगर वो रसिक हैं, वो श्रेणी है, तो वो तो अपने जीवन में उस कला की, उस चित्रकला की तृष्णा को बरकरार तो रखेगा ही।
हर बच्चा, दुनिया का शायद ही कोई बच्चा नहीं होगा जो चित्र न बनाता हो। तो एरिस्टोक्रेटिक आर्ट कैसे हुई? हर व्यक्ति चित्र बनाता है।
मैं समकालीन कला की बात कर रहा था, मैं मैं मॉडर्न, जिसको एक आम आदमी मॉडर्न आर्ट बोलता है, मैं उसकी बात कर रहा था। बहुत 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 अलग तरह से इस फ़र्क को देखना चाहिए। जैसे क्लासिकल म्यूज़िक है, जैसे समकालीन कलाएं हैं, कॉन्टेम्प्रेरी आर्ट्स हैं, बहुत बार होता है एक अच्छा खासा आम आदमी बहुत अच्छा जॉब कर रहा है, बहुत अच्छे परिवेश में रहता है, उसके सामने अगर मैं किसी एमिनेंट आर्टिस्ट की पेंटिंग रख दूँ, पिकासो की रख दूँ या भारत के किसी कलाकार की रख दूँ, वो बेशक कहेगा कि भाई ये मेरे समझ में नहीं आई। नहीं आएगी, उसको समझ में नहीं आ सकती क्योंकि ये विषय उसका नहीं है। लेकिन चित्रकला के दूसरे आयाम ऐसे हैं और भी ऐसे डायमेंशन हैं जो उसके समझ में आते हैं। उसे पहाड़ अच्छे लगते हैं, उगता हुआ सूरज अच्छा लग सकता है, बहती हुई नदी अच्छी लग सकती है। तो यहाँ कोई यथार्थ परकता और अमूर्तन और आकृति परकता और स्टाइलाइजेशन और इन सब के बीच के जो ये जो ये जो विचार हैं, यहाँ आके महत्वपूर्ण हो जाते। आप शास्त्रीय संगीत को ही देखिए, आज जसराज जी स्वर्ग सिधारे हैं। मैं मैं कई बार कहता हूँ कि जसराज जी कुछ क्लासिकल गा रहे हैं, आप या मैं या कोई एक आम आदमी जो शास्त्रीय संगीत की व्याकरण नहीं समझता है और वो सुन रहा है, वो आंख बंद करके सुन रहा है। तीन आदमी बैठे हैं, तीनों आंख बंद करके सुन रहे हैं। एक को शास्त्रीय संगीत की बिल्कुल भी ग्रामर पता नहीं है, लेकिन वो आनंद में है और उसे नींद भी आ गई है। बल्कि मैं समझता हूं सबसे अच्छा रसिक वो है। दूसरा वो है जो उसमें देखेगा कि हाँ यार, यहाँ पंडित जी ने ठाट ठीक लगाया यार, हाँ यार इसको इस तरह से करते तो वो एनालिटिकल अप्रोच हो गई। आप समझ रहे हैं? तो जो एक वर्ग ऐसा है जो शास्त्रीय संगीत को बिल्कुल नहीं समझता और उसे मजा आ रहा है। मुझे लगता है सबसे आदर्श जो श्रोता है वही है जिसे आनंद आ रहा है और जो समझने की प्रक्रिया में लगना ही नहीं चाहता है।
यहाँ कहीं विरोधाभास नहीं है कि एरिस्टोक्रेट कला लिमिटेड लोगों के लिए कला, लेकिन एक तरफ आप कह रहे हैं कि जो नहीं जानता वो ज़्यादा अच्छी तरह समझ पाता है।
समझ सकता है, विचारों का मामला है।
अब अब आपकी वैचारिकी और उसकी उस उसकी यात्रा आप कहाँ आगे तक ले जा सकते हैं। मैंने कई बार ऐसे दर्शकों को देखा है जो मॉडर्न आर्ट को देखते हैं और देखते ही मुंह फेर देते हैं। अगर एक पल के लिए ठहराव हो, अपना विचार उसके साथ समानांतर लगा के देखे तो संभव है अपने ही अपने ही खुद के विशेषणों के साथ वो कृति कुछ कह भी तो सकती है। अगर किसी और को कह रही है तो वो तुझे भी कह सकती है। लेकिन सच कहूँ तो आधुनिक कला एक ऐसी सतत यात्रा है जो जन्म से अगर आ, समझने वाला उसके उस उस फेर में नहीं पड़ा है तो वो नहीं समझ पाएगा।
अब्बास जी, ये आधुनिक कला और उसके साथ जुड़े हुए एरिस्टोक्रेट जैसे शब्द, ये कहीं अहंकार के प्रतीक तो नहीं है?
नहीं। हेमंत भाई आप बताइए।
अहंकार जैसा सर नहीं है, अहंकार वाली बात नहीं होती है। श्रेणियां तो हैं, समाज में श्रेणियां हैं, और मैं उन श्रेणियों की बात कर रहा हूं जिनका रिश्ता विचार से है।
यहाँ एक प्रश्न और पूछूंगा हेमंत जी कि ये श्रेणियाँ कौन बनाता है, क्यों बनाता है, और इन श्रेणियों को ही अगर आधार माना जाए तो शास्त्रीय संगीत की बात करते हैं तो शास्त्रीय संगीत को बहुत ऊंचा मानकर एक घर में लोक संगीत गाने वाले को नीचा मान लिया जाए?
नहीं नहीं नहीं, ये जो माना जाना है ये गलत है। अगर इस दृष्टि से बात करें तो सारी कलाओं के माई बाप ही लोक कला है। आप शास्त्रीय कला का जन्म तो लोक कला से हुआ है, इस आधुनिक कला का जन्म लोक कला से हुआ है। मैं आपको बताऊं, मुझे एक किस्सा याद आता है जब मेरे भैया की शादी थी और it was 1980, तो परभातिया औरतें, आपको भी आइडिया होगा इस बात का कि शादी के माहौल में कुछ औरतें, पाँच सात दस औरतें मिलकर सुबह भोर के समय परभातिया गीत गाती थी। अब नहीं गाती है, इसलिए मैं कहता हूँ गाती थी। और मुझे याद आता है कि मार्च में शादी थी और मेरे परीक्षा के दिन थे, मैं दसवीं में था और मैं उन महिलाओं के परभातिया के शादी के गीत को सुन रहा था। मुझे शास्त्रीय संगीत की बिल्कुल कोई सूझबूझ या कोई विचार या कोई ज्ञान नहीं था, लेकिन उन्हीं दिनों में भैया टेप रिकॉर्डर लाए थे नहीं, और वो सुबह के समय तत्क्षण वो जो गा रहे थे वो मुझे इतनी एम्पैथी में ले रहे थे, मुझे इतना आनंद आ रहा था, क्यों और कैसे आ रहा था मुझे नहीं पता। और मैं हठात डर के, भाई साहब सोए हुए थे और भाई साहब से डर के मैं आया और एक कैसेट लेके मैंने वो रिकॉर्ड किया परभातिया। और आप विश्वास करें कि बहुत दिनों के बाद वो कैसेट जब मैंने किसी जानकार को सुनाई तो उन्होंने कहा कि ये आपकी राग सुबह की राग है भाई, इसके अंदर सुबह की भैरव भैरव या उसके आसपास के भैरवी के इसमें नोट्स या अप डाउन जो भी उसके इसमें छिपे हुए कहीं ना कहीं निश्चित रूप से छिपे हुए हैं।
कहाँ से आएगा? संशोधित होते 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 कलाओं के बहुत दृष्टिकोण हम फिर समकालीन और आधुनिक और ये कहने लग जाते हैं। वरना उसका जो जन्म है, जो ठेठ उसका जन्म है, उसकी जो थाती है, वो तो लोक ही है। बाकी आएगी कहाँ से?
अब्बास जी, अब ये कोविड नाइन्टीन का समय, ये समय मामूली नहीं, ये मान भी लिया जाए तो क्या क्या आशाएँ, क्योंकि कला और कलाकार आशा के प्रतीक होते हैं, क्या क्या आशाएँ आपके मन में ये समय जगाता है और कैसा सुनहरा भविष्य आप चित्र और चित्रकला का देखते हैं?
आएगा, अच्छा दिन आएगा। और आर्टिस्ट तो आज भी काम कर रहा है और वो अभी जो आज के जो माहौल है और आज की जो भी गतिविधियां हैं वो सारा देख भी रहा है और उनमें कुछ उनके अपने अनुभव जो है आज के जो चेंज भी होंगे वो कुछ और सोचने लग जाएगा। और ख़ास करके अपनी जो ये दिनचर्या है इनकी, उनमें जैसे आर्थिक प्रॉब्लम, इवन सामाजिक भी प्रॉब्लम होगी उनमें थोड़ी बहुत। और दूसरी बात यह है कि मेरे पास वापस एक वर्ड में यूज़ करूँगा, शब्द, वर्ड या शब्द, वो हेमंत भाई के पास है और मेरे पास में शब्द नहीं है, क्योंकि इस बीच में मेरे साथ में बड़ा अच्छा खेल हुआ है।
आपके पास आपके पास रंग है, शब्द नहीं। रंग है जी।
मैं यह कह सकता हूँ कि आज की तारीख में जैसे कहते हैं कि ये आम चितेरा है, मैं अंदर तक नहीं घुसता हूँ, जो देखता हूँ और उसको मैं पटल पे डाल देता हूँ। लेकिन जहाँ तक मैं सोचता हूँ कि मैं जो इन्वायरमेंट देखता हूँ वो हमारे हेमंत भाई नहीं देख पाते हैं, और जो हेमंत भाई के पास में है वो मेरे पास में नहीं है। जबकि पीरियड देखो आपके, मैंने 1982 में पास आउट किया था और हेमंत भाई ने मेरे से शायद दस छः साल बाद,
छः छः साल एटी सिक्स।
लेकिन इनका फील्ड आज भी वही है। तो देखने का नज़रिया, समझने का नज़रिया, वो सारी चीज़ें क्या है कि इनके पास जो है वो मेरे पास नहीं है, और जो मेरे पास है वो इनके पास नहीं है। तो अब जिस तरह से ये आपदा आई हुई है अभी कोविड नाइन्टीन की, तो उनमें देखिए कि मेरा जो अपना जो तरीका है और इनका जो अपना एक तरीका है जीने का, तो आप देखिए।
संवेदनशीलता को लेके बहुत मुझे लगता है आदमी डरा हुआ है। और अब मैं वापस आपको बता रहा हूँ साहब कि मार्च और अप्रैल में आम आदमी को ये लग रहा था कि ये कहानी है और महीने पंद्रह दिन में, दो महीने में ठीक हो जाएगी और हम शायद जुलाई अंत तक या अगस्त महीने तक सब कुछ पटरी पर ज़िंदगी दौड़ पड़ेगी और सब ठीक हो जाएगा और वक्त तो अच्छे बुरे आते रहते हैं साहब, और ये था। आज हम, अगर मैं ठीक कल ही दिन गिन रहा था तो एग्जैक्ट पाँच महीने तो हमें हो चुके हैं। अगर पंद्रह मार्च से भी हम अपने शहर के हालात को बात करें तो तो पाँच महीने गुजर चुके हैं और मैं वापस कह रहा हूँ कि पाँच महीने तो पक्के और हैं अभी तक। इन सारे हालात को मैंने बहुत ही कीन ऑब्जर्वेशन के साथ देखा है। लोगों में मृत्यु के भय को भी देखा है, बीमारी के भय को भी देखा है। रोज़ एक नई बात देखने को मिलती है। बेशक मैं कोई इससे कोई संशय या भय या डर, डराने वाले उस मोड में नहीं ला रहा हूँ किसी को भी, लेकिन हाँ एहतियात रखना है। क्यों एहतियात रखना है? इसीलिए तो रखना है कि इस बीमारी का, इस का, इसका इतना खतरनाक वो है कि साहब आपको एहतियात रखना है। आप जब सारी बातें टेलीफोन पे फ़ोन मिलाते हैं तो सबसे पहले यही कहते हैं कि ये थोड़ी सी लापरवाही भारी पड़ जाएगी। तो इस भारी पड़ने का आशय किससे है? ज़िंदगी से ही तो है। संवेदनशील होने का और संवेदनाओं को समझने का और अपने रिश्तों को टटोलने का और अपनों के होने का, और फिर कह रहा हूँ कि जो न्यूनतम वाली जो बात मैंने आपको बताई थी थोड़ी देर पहले, वो वाली बात अपने अपने घर के, अपना समाज, इन सब के प्रति थोड़ी संवेदनशीलता, थोड़ी इस तरह की एक उदारता और एक इनके साथ हम वापस उस आनंद को पाएंगे पाएंगे उसको।
यानी आशा बलवती है।
आशा बलवत है राजन।
<laughs> इसी बात पर इस चर्चा को देते हैं विराम।